सो दोस्तों, अभी भी patliputra university ने पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री का परीक्षा फॉर्म भरने का तिथि जारी कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी patliputra university के अंतर्गत पार्ट वन के छात्र हो, पार्ट टू के छात्र हो, पार्ट थ्री के छात्र हो, तो आपका परीक्षा फॉर्म भरने का तिथि जारी कर दिया गया है, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन हम आपको यहाँ पे दिखा रहे हैं। अभी अभी देखिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि नौ तीन दो हज़ार चौबीस के डेट में जारी की गई है। अगर आप part one, part two, part three के छात्र हैं, चाहे आप प्रमोटेड हैं या फेल हैं, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कैसे आपको परीक्षा फॉर्म भरना है, परीक्षा फॉर्म भरने में क्या-क्या आपको लगने वाले हैं, कितना पैसा लगने वाला है और किस तरह से आपका परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा, यानी कि ऑनलाइन फॉर्म भरा जाएगा या ऑफलाइन कॉलेज से जाकर भरना होगा, सारी जानकारी आपको बताई गई है। सारी इंस्ट्रक्शन एग्जामिनेशन फॉर्म भरने को लेकर जारी की गई है। और इसके साथ ही आपका ऑफलाइन फॉर्म भराएगा तो आपका उसका फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करना है, कैसे आपको फॉर्म मिलेगा ऑफलाइन फॉर्म भरने के लिए, तो इस वीडियो को आप लोग पूरा लास्ट तक देखिएगा, पूरी हम जानकारी बताएंगे। अगर आपका नोट फाउंड बताता है परीक्षा फॉर्म भरने में तो आपको किस तरह से आपका परीक्षा फॉर्म भरा जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप इस चैनल पर पहली बार नया है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके बगल के बेल आइकन को जरूर से दबा लीजिएगा। जैसा कि दोस्तों स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि patliputra university की तरफ से अभी अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। देखिए यहाँ पर डेट दिया गया है नौ तीन दो हज़ार चौबीस और यहाँ पर रेफरेंस नंबर आप लोग देख सकते हैं। चलिए नीचे की ओर स्क्रॉल करते हैं और आपको हम बताते हैं पूरी जानकारी। तो पूरा वीडियो को लास्ट तक वॉच कीजिएगा, पूरी जानकारी हम आपको देने का कोशिश करेंगे। देखिए आवश्यक सूचना में यहाँ पर बताया गया है कि देखिए डिग्री कॉलेज के प्रधानाचार्य, प्रभारी प्रधानाचार्य एवं छात्र छात्राओं को निर्देशित किया जाता है कि निम्नांकित कोर्स, देखिए यहाँ पर कोर्स दिया गया है यूजी रेगुलर, अगर आप पार्ट वन हो, पार्ट टू हो, पार्ट थ्री हो, सेशन आपका यहाँ पर देखिए दिया गया है साफ साफ दो हज़ार बाईस से पच्चीस है और दो हज़ार इक्कीस से चौबीस है। उसके बाद आगे बताया गया है आपका का प्रपत्र online examination form fill up करने की तिथि निम्नांकित है। देखिए सेशन आपको यहाँ पर दिया गया, अगर आपका ये सेशन है तभी आपके लिए है। देखिए सेशन यहाँ पर दिया गया है बिना विलंब शुल्क के साथ नौ तीन दो हज़ार चौबीस से अठारह तीन दो हज़ार चौबीस तक, यानी कि आज ही नोटिफिकेशन जारी की गई है ये, और आज ही से आपका परीक्षा फॉर्म भरा जाना शुरू हो गया है। तो आज है आपका शनिवार, कल हो जाएगा आपका संडे, उसके बाद आपका मंडे से सभी कॉलेजों में परीक्षा फॉर्म भरा जाना शुरू हो जाएगा। और इसके लिए फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है, फॉर्म कहाँ से मिलेगा, इसके लिए आपको है जो कि हम आपको इस वीडियो में लास्ट में बताएंगे कि कैसे आपको परीक्षा फॉर्म को डाउनलोड करना है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हो गया आपका बिना विलंब शुल्क के साथ। अब आपको अगर परीक्षा थी जो यहाँ पे देखिए दिया गया पर, पर, परीक्षा प्रपत्र फिलअप शुल्क यूजी रेगुलर का पार्ट वन और पार्ट टू का दिया गया है। देखिए अलग अलग कैटेगरी वाइज यहाँ पे आपको दिया गया है। जनरल और बीसी टू के कैटेगरी का सात सौ रुपया लगने वाला, BC one S C S T category से आप लोग आते हैं तो आपका परीक्षा शुल्क यहाँ पे पाँच सौ लगने वाला है। ये बिना विलंब शुल्क के साथ है, ठीक है। यहाँ पे ऊपर देख रहा हूँ बिना विलंब शुल्क के साथ दिया गया। अगर नीचे हम बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पर बताया गया यूजी रेगुलर पार्ट थ्री का, ये पार्ट वन और पार्ट टू का हो गया। अगर आप पार्ट थ्री के छात्र हो और आप परीक्षा फॉर्म भर रहे हो तो देखिए यहाँ पे आपको ज़्यादा पैसा लगेगा, क्योंकि देखिए यहाँ पे आपको दिया गया, देखिए ए में दिया गया मार्कशीट का, तो मार्कशीट जब आपको मिलता है तो उसका डेढ़ सौ रुपया लगेगा। प्रोविजनल सर्टिफिकेट फ़ी अढ़ाई सौ रुपया लगेगा, डिग्री फ़ी के लिए आपको पाँच सौ रुपया लगेगा। तो टोटल यहाँ पे देखिए general and B C two के कैटेगरी का सात सौ और ए में जितना भी आपको दिया गया है, यानी कि ए यहाँ पे देखिए ऐड कर दिया गया है सात सौ प्लस ए, यानी कि पूरा मिलाकर आपको यहाँ पे ए में हो रहा है नौ सौ और यहाँ पे आपको दिया गया पाँच सौ, तो यहाँ पे हो जाएगा टोटल कितना, तो सोलह सौ रुपया हो जाएगा। B C one S C S T category से अगर आप छात्र हो पाँच सौ रुपया यहाँ पे दिया गया प्लस ए दिया गया है, तो यहाँ पे देखिए क्या क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा चौदह सौ रुपया। यानी कि ये पार्ट थ्री के छात्रों के लिए है जो आपका मार्कशीट का अलग से पैसा लग रहा है, प्रोविजनल सर्टिफिकेट का लग रहा है और डिग्री का लग रहा है, तो ये अलग से यहाँ पे नौ सौ रुपया है जो कि ऐड किया गया है, तो ये अलग से लगने वाला अगर आप पार्ट थ्री के छात्र हो तो। देखिए यहाँ पे आगे बताया गया है कि परीक्षा प्रपत्र एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए एग्जामिनेशन कॉलेज लॉगिन में एग्जामिनेशन फॉर्म 2024 के अंदर लिंक दिया गया है, ये आपका यहाँ पे बताया गया है। उसके आगे हम चलते देखिए यहाँ पर नोटिफिकेशन का आप लोग यहाँ पे जो आज ही के डेट में जारी किया गया है, मनोज कुमार परीक्षा नियंत्रक है patliputra university पटना का। चलिए एक नोटिस हो गया, यहाँ पे तीन नोटिस जारी किए गए हैं, तीनों नोटिफिकेशन के बारे में हम बारी बारी से बात करेंगे। देखिए एक और नोटिस है जो कि आज ही के डेट में ये भी जारी किया गया है। यहाँ पे देखिए आवश्यक सूचना में बताया गया यूजी रेगुलर के छात्र छात्राओं को निर्देशित किया जाता है। यूजी कोर्स देखिए दिया गया रेगुलर का सेशन 2022 से 25, 2021 से 24, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री का दिया गया है। यहाँ पे सेमेस्टर का बात नहीं किया गया है, जो सेमेस्टर में आते हैं उनका यहाँ पे बात नहीं किया गया। जो पार्ट वन पार्ट टू यानी कि जो पिछले सिलेबस के अनुसार जो आपका एडमिशन हुआ था तो उसी का यहाँ पे दिया गया है part one part two part three का। उक्त परीक्षा उक्त उक्त कोर्स का परीक्षा प्रपत्र एग्जामिनेशन फॉर्म कॉलेज द्वारा पचहत्तर प्रतिशत अटेंडेंस सुनिश्चित करते हुए फॉर्म भरवाया जाए। यानी कि देखिए जो भी स्टूडेंट कॉलेज में पचहत्तर प्रतिशत उनका अटेंडेंस होगा उनको ही ये कॉलेज द्वारा फॉर्म को भरा जाएगा, क्योंकि अब आपको ऑफलाइन फॉर्म भराया जा रहा है तो आप लोगों को यहाँ पे पचहत्तर प्रतिशत यहाँ पे साफ साफ अटेंडेंस सुनिश्चित करते हुए फॉर्म भरवाया जाए, यानी कि साफ साफ यहाँ पे यूनिवर्सिटी की तरफ से सभी कॉलेजों को निर्देश दे दिया गया है। ऑफ ऑनलाइन अगर आपका एग्जाम फॉर्म भरा जाता है तो ये आप लोगों भर लेते हैं, लेकिन यहाँ तो कॉलेज के द्वारा आपको भरा जाएगा। ऑफलाइन आप लोग फॉर्म भरकर कॉलेज को जमा करेंगे, उसके बाद कॉलेज है जो कि आपको ऑनलाइन फॉर्म भरेगा। तो यहाँ पर कॉलेज को साफ साफ बता दिया गया कि जो पचहत्तर प्रतिशत अटेंडेंस पूरा करते हैं उन्हीं फॉर्म भरवाया जाए। उसके बाद आगे बताया गया कि छात्र छात्राओं द्वारा विभाग में फॉर्म फिलअप करने के लिए जाने से पूर्व एग्जाम फॉर्म का ऑफलाइन फॉर्म ppu के पोर्टल देखिए यहाँ पे बताया गया है। यानी कि जब आप लोग अपने फॉर्म फिलअप करने जाइएगा कॉलेज में तो आपको कॉलेज जो ऑफलाइन फॉर्म भरवाया जा रहा है part one, part two, part three का, तो इस फॉर्म को ऑफलाइन फॉर्म को कैसे डाउनलोड करना है, तो आप लोग है जो कि यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर जाकर भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो, या तो आप लोग हमारे ये जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ टेलीग्राम का, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पे हम इस फॉर्म को अपलोड कर दिए हैं पीडीएफ के माध्यम से, वहाँ से आप लोग है जो कि उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद जाकर प्रिंट निकलवा लीजिएगा। उसके बाद प्रिंट निकलवा कर उसमें क्या क्या भरना है हम आगे के वीडियो में एक सेपरेट वीडियो बना देंगे कि आप लोग को एग्जामिनेशन फॉर्म में क्या क्या भरना है ऑफलाइन फॉर्म में। तो आप लोग जो कि टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन कर लीजिए और अपडेट के लिए भी आप लोग ज्वाइन जरूर से कर लीजिएगा, क्योंकि आपको इस चैनल पे patliputra university की तरफ से हर अपडेट दिया जाता है। तो वहां से आप लोग फॉर्म भी डाउनलोड कर सकते हैं। नीचे इंस्ट्रक्शन भी दिया गया किस तरह से डाउनलोड करना है, तो आप लोग है जो कि वेबसाइट, इसके ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। आगे देखिए यहाँ पर डाउनलोड कर ले, फिलअप किए हुए फॉर्म को अपने संबंध मूल विभाग जाकर चेक एंड वेरीफाई कराने के बाद फॉर्म फिलअप संबंधित काउंटर पर जमा करें। यानी कि आपको फॉर्म भरने के बाद जो भी आपका विभाग है वहाँ पे जाकर अपना जो भी उसके साथ डॉक्यूमेंट लगा उसको लेकर जाना है, उसके बाद चेक एंड वेरीफाई कराना, उसके बाद संबंधित काउंटर पर जमा करना है। आवश्यक निर्देश में देखिए यहाँ पर दिया गया है, सर्वप्रथम छात्र छात्राएं ऑफलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म विश्वविद्यालय के पोर्टल, देखिए यहाँ पर पोर्टल जो ये वेबसाइट है दिया गया है, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड ऑफलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म छात्र द्वारा स्वतः फिल करें। ऑफलाइन एग्जामिनेशन फॉर्म पर फोटो चिपकाकर अपना सिग्नेचर करें। तत्पश्चात ऑफलाइन फिलअप एग्जामिनेशन को छात्र एवं छात्राएं महाविद्यालय के संबद्ध मूल विभाग में जमा करें। आगे आपको जानकारी दिया गया कि डिपार्टमेंट अपने स्तर से एग्जामिनेशन फॉर्म एंड पचहत्तर प्रतिशत हाजिरी को चेक एंड वेरीफाई कर ऑनलाइन हेतु अग्रसारित करेंगे। साफ साफ यहाँ पे बताया गया है कि एग्जामिनेशन फॉर्म आपका भरा जाएगा तो डिपार्टमेंट अपने स्तर से चेक करेंगे कि इन स्टूडेंट का जो स्टूडेंट फॉर्म भरे उनका पचहत्तर प्रतिशत हाजिरी पूरा होता है या नहीं होता है। अगर इनका पूरा हो जाता है तभी आपको चेक एंड वेरीफाई कर ऑनलाइन हेतु अग्रसरित करेंगे, यानी कि ऑनलाइन इनका एग्जामिनेशन फॉर्म होगा। नेक्स्ट है आपका एक और नोटिफिकेशन, यहाँ पे आप लोग देखिए ये नोटिफिकेशन किसके लिए है, तो जिनका अगर फॉर्म भरने में नो रिकॉर्ड फाउंड आता है उनके लिए है। तो देखिए नौ तीन दो हज़ार चौबीस के डेट में भी ये जारी किया गया है, तीनों एक साथ नोटिफिकेशन को जारी किया गया है। डिग्री कॉलेज के प्रधानाचार्य, प्रभारी प्रधानाचार्य एवं छात्र छात्राओं को निर्देशित किया जाता है। देखिए कोर्स दिया गया UG regular part one, part two, part three session दो हज़ार बाईस पच्चीस और दो हज़ार इक्कीस चौबीस दिया गया है। का परीक्षा प्रपत्र ऑनलाइन एग्जाम फॉर्म fill up भरने की तिथि बिना विलंब शुल्क के साथ अठारह तीन दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित है। उपरोक्त कोर्स का ऑनलाइन एग्जाम फॉर्म fill up करने में जिन छात्र एवं छात्राओं का data record not found show कर रहा है वैसे छात्र एवं छात्राएं अपने महाविद्यालय में आवेदन जमा करेंगे। यानी कि देखिए अगर आपका फॉर्म फिल कर रहे हैं तो डाटा नोट रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है तो वैसे छात्रों को क्या करना होगा, तो एक अपने महाविद्यालय जो भी आपका महाविद्यालय वहाँ पे एक आवेदन जमा करना होगा। महाविद्यालय के प्रधानाचार्य अपने दूत के माध्यम से दिए गए एक्सेल सीट फॉर्मेट में फॉरवर्डिंग बनाकर एवं छात्र छात्राओं के द्वारा प्राप्त आवेदन एवं रजिस्ट्रेशन स्लिप को संलग्न कर पाटलिपुत्र विश्वविद्यालय राजेंद्र नगर पटना के परीक्षा विभाग में दिनांक सोलह तीन दो हज़ार चौबीस तक निश्चित रूप से भेजकर सही करवा लें। महाविद्यालय के देखिए आगे बताया गया है कि दूत नोट रिकॉर्ड फाउंड को सही कराने के बाद ही शिक्षा यदि विश्वविद्यालय की परीक्षा विभाग छोड़ेंगे, अन्यथा इसका जिम्मेवार विश्वविद्यालय नहीं होगा। देखिए यहाँ पे ये एक्सेल सीट बनाया गया, ये एक्सेल सीट है जो कि जो कॉलेज होंगे महाविद्यालय वो अपने ये कर्मचारी को भेजेंगे विश्वविद्यालय और वहाँ से विश्वविद्यालय जाएंगे तो वहाँ उनका जो नोट रिकॉर्ड फाउंड शो हो रहा है उसको सही करवा, करवाएंगे। वहाँ पे साफ साफ बताया गया, उसके बाद ही विभाग को छोड़ेंगे। देखिए यहाँ पर दिया गया नोट में पार्ट वन पास प्रमोटेड छात्र ही पार्ट टू का online exam form fill up करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है आपका सेकेंड नंबर में पार्ट वन पास एवं पार्ट टू पास प्रमोटेड छात्र ही पार्ट थ्री का online exam form fill up करेंगे। अगर आप पार्ट वन में फेल हैं, part two and part three का ऑनलाइन एग्जाम फॉर्म नहीं फिल करेंगे। यानी कि आप लोग पार्ट वन के छात्र हो और पार्ट वन में आप लोग फेल हो गए हैं तो फेल होने की स्थिति में आप लोग पार्ट टू का और पार्ट थ्री का फॉर्म नहीं भर पाएंगे। आपको प्रमोटेड का यहाँ पे फॉर्म भरना होगा, तभी आप लोग है जो कि इसमें पार्ट वन में पास हो जाएंगे, तभी पार्ट टू और पार्ट थ्री का एग्जाम फॉर्म फिलअप करेंगे। आगे दिया गया है सेशन 2019-22 के छात्र रेगुलर के तहत अगर पार्ट वन और पार्ट टू पास हैं तो केवल पार्ट थ्री का परीक्षा प्रपत्र भरेंगे। देखिए सेशन 2019-22 के भी यहाँ पे छात्रों के लिए अपडेट आया हुआ है कि अगर वो पार्ट वन में एंड पार्ट टू पास हैं और केवल पार्ट थ्री का परीक्षा पार्ट थ्री में फेल उल हो गए हैं तो पार्ट थ्री का आप लोग परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। देखिए आगे बताया गया सेशन 2020-23 के छात्र रेगुलर के तहत अगर पार्ट वन पास हैं तो केवल पार्ट टू एवं पार्ट थ्री पास एवं प्रमोटेड हैं तो केवल पार्ट थ्री का परीक्षा प्रपत्र भरेंगे। तो ये रहा दोस्तों नोटिफिकेशन आपको जो कि अभी अभी नौ तीन दो हज़ार चौबीस के डेट में जारी की गई है। ये एग्जामिनेशन फॉर्म को लेकर है, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री को लेकर, जो कि मैंने इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको बता दिया है। और आपको ये भी बता दिया कि फॉर्म आपको ऑफलाइन जो फॉर्म भरा जाएगा कॉलेज में उसको कैसे डाउनलोड करना है, तो आप नीचे हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ से आप लोगों को फॉर्म डाउनलोड कर पाएंगे, या तो डायरेक्ट वेबसाइट पर जाइए, वहाँ पर नोटिस बोर्ड में आपको वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आएगा तो इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए।